जैन बचो, इस question में क्या बोला है, इसमें एक ellipse दिया हुआ है, उसका area निकालना है, area of enclosed by the ellipse, ठीक है, तो सबसे पहले ellipse जो बनेगा, यह vertical ellipse होगा हमारा, क्योंकि इसके अंदर y वाली value ज्यादा है, तो y की value हमें पता है, यहाँ पे जो है, वो कितनी होगी, 3,0 होगी, and this one is 0, sorry, this is 4, 0,4 होगी, and this value is 3,0, कैसे, क्योंकि हम कह सकते है, x square by 3 का square, plus y square by 4 का square equal to 1, तो हमारे यह वाला जो point आएगा, वो 3,0 हैगा, यह वाला जो point आएगा, वो 0,4 हैगा, area of ellipse का फॉर्मुला होता है, pi a b, तो pi a की value हमारे पता 4 है, b की value हमारे पता 3 है, तो हम सीधा सीध 12 pi unit कह सकते हैं, इसकी भी जूरत नहीं थी, हमें बनाने की, तो 12 pi answer आगया, खतम,